कैसे हो आप? बच्चों, मैं ALKA RAWAT आज आपको पढ़ाऊंगी कक्षा पाँच संस्कृत का दसमः पाठः, दसवां पाठ, जिसका नाम है उत्तराखण्डः। उत्तराखण्ड तो ये तो सभी बच्चे जानते होंगे, क्या है उत्तराखण्ड? उत्तराखण्ड हमारा राज्य है। राज्य को प्रदेश भी कहते हैं। उत्तराखण्ड हमारा प्रदेश है और उत्तराखण्ड की राजधानी कहाँ है? देहरादून है। और उत्तराखण्ड में दो मंडल हैं, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल, और तेरह जनपद हैं। तो बच्चों, देखते हैं संस्कृत में उत्तराखण्ड के बारे में क्या-क्या कहा गया है। तो चलिए देखते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे बच्चे कि यहाँ पे उत्तराखण्ड का एक नक्शा बनाया गया है, मैप। तो इस मैप में क्या है, हमारे उत्तराखण्ड के तेरह के तेरह जनपद दिखाए गए हैं। तो तेरह के तेरह जनपद इस मैप में बच्चे बनाना भी सीख सकते हैं और ये भी पता चलेगा कि कौन सा जनपद किस जनपद के साथ मिला हुआ है, किस जनपद के साथ आ, कौन सा जनपद पड़ेगा। इस प्रकार से बच्चे इस मैप की सहायता से देख सकते हैं। तो चलिए अब पढ़ते हैं पाठ। अब पाठ में लिखा गया है, अस्माकं प्रदेशस्य नाम उत्तराखण्डः अस्ति। अस्माकं मीन्स हमारे, प्रदेशस्य मीन्स प्रदेश का नाम उत्तराखण्ड है। अयं भारतस्य उत्तरभागे अस्ति। यह भारत के उत्तर भाग में है। अस्य राजधानी देहरादूनम् अस्ति। इसकी राजधानी देहरादून है। उत्तराखण्डे द्वौ मण्डलौ स्तः। उत्तराखण्ड में दो मंडल हैं। एकः कुमाऊं मण्डलः, अपरः च गढ़वाल मण्डलः। एकः मीन्स एक, कुमाऊं मंडल, अपरः मीन्स दूसरा, गढ़वाल मंडल। तो कितने मंडल हैं? दो, एक कुमाऊं मंडल और एक गढ़वाल मंडल। अस्य त्रयोदशः जनपदा सन्ति। इसके त्रयोदशः, त्रयोदश मीन्स तेरह जनपद हैं।
अत्र बहूनि तीर्थस्थानानि सन्ति। अत्र मीन्स यहाँ, बहूनि मीन्स बहुत से, तीर्थ स्थानानि मीन्स तीर्थ स्थान हैं, सन्ति मीन्स होता है हैं। अतः जनाः दर्शनार्थम आगच्छन्ति। अतः जनाः मीन्स लोग दर्शन दर्शन करने के लिए यहाँ आते हैं। अस्माकं प्रदेशे सर्वत्र प्राकृतिकी सुषमा विलसति। अस्माकं मतलब हमारे प्रदेश में सर्वत्र सभी जगह प्राकृतिक की मतलब प्राकृतिक सुषमा, प्राकृतिक शोभा, सुंदरता विलसति मीन्स क्या शोभायमान होती है, शोभायमान है। हमारे प्रदेश में सभी जगह प्राकृतिक सुषमा सुंदरता है। हिमालयः अस्य शोभां वर्धयति। हिमालय इसकी शोभा वर्धयति मीन्स बढ़ाता है। मंदाकिनी, अलकनंदा, रामगंगा, सरयू प्रभृतयः नद्यः एतं सिंचयन्ति। मंदाकिनी, अलकनंदा, रामगंगा और सरयू नदी इत्यादि। प्रभृतयः मीन्स होता है इत्यादि, नद्यः मीन्स नदी, एतम इनको यहाँ क्या करती है? सिंचन्ति, सींचते हैं। अत्र वटः, अत्र मीन्स यहाँ, वटः मीन्स बरगद, पीपलः पीपल, देवदारुः देवदार का वृक्ष, सरल वृक्षा, सरल वृक्षा मीन्स होता है चीड़ का पेड़, सन्ति हैं। यहाँ क्या क्या है? बरगद, पीपल, देवदार और चीड़ के पेड़ भी हैं। तत्र गजः, सिंहः, भल्लूकः, हरिणादयः पशवः निवसन्ति। तत्र, तत्र मीन्स वहाँ, वहाँ मीन्स कहाँ? जंगल में, उस जंग उन जंगलों में जहाँ पीपल, देवदार, चीड़ और बरगद के वृक्ष हैं, उन जंगलों में गजः हाथी, सिंहः शेर, भल्लूकः भालू, हरिणादय और हिरन आदि क्या रहते हैं? पशु निवसन्ति मीन्स रहते हैं। मयूरः, कुक्कुटः, कोकिलः, शुकादयः पक्षिणः कूजन्ति। मोर, मयूरः मीन्स मोर, कुक्कुटः मुर्गा, कोकिलः कोयल, शुकादय शुका मीन्स होता है तोता और आदि पक्षी कूजते हैं। सर्वत्र पुष्पाणि विकसन्ति, सभी जगह पुष्प विकसित होते हैं मतलब खिलते हैं, सभी जगह पुष्प खिलते हैं। बहु शोभनम, बहुत शोभनम बहुत ही सुंदर अस्माकं प्रदेशः, हमारा प्रदेश क्या है? बहुत ही सुंदर है।
वयं स्व प्रदेशं बहु इच्छामः। वयं मीन्स होता है हम सब, स्व स्व मीन्स होता है अपने प्रदेश को बहुत चाहते हैं। इच्छामः मीन्स चाहते हैं। हम सब अपने प्रदेश को बहुत चाहते हैं। अस्य जयगानम गायामः, इसका जयगान गाते हैं। तो बच्चों, ये था हमारे प्रदेश के बारे में संपूर्ण जानकारी थी ये। और इसमें क्या क्या है कि हमारे प्रदेश में, हमारे प्रदेश का नाम उत्तराखण्ड है। उत्तराखण्ड की राजधानी देहरादून है। इसमें दो मंडल हैं, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल। कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल में मिलाकर तेरह जनपद हैं। तो कुल मिलाकर हमारे उत्तराखण्ड में तेरह जनपद हैं। और तेरह जनपद में से छः जनपद कुमाऊं मंडल में और सात जनपद गढ़वाल मंडल में हैं। और यहाँ उत्तराखण्ड से हिमालय दिखता है। यहाँ अलग अलग प्रकार के तरह तरह के पेड़, फल, फूल आदि के चीज़ें होती हैं। और पशु पक्षियाँ और जंगल, यहाँ न, यहाँ की नदियाँ बहुत ही खूबसूरत नदियाँ हैं। और हमारा प्रदेश क्या है, इसलिए हमारा प्रदेश बहुत सुंदर है। हम अपने प्रदेश को बहुत चाहते हैं। तो चाहते हैं ना सभी बच्चे अपने प्रदेश को? अपना घर, अपना प्रदेश तो सबको ही प्यारा लगता है। तो ठीक है बच्चों।